गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Jyoti Ahuja happy Cambridge school से। बेटा आप लोग आप एट्थ क्लास में आ गए हैं, स्वागत है आपका एट्थ क्लास में। एट्थ क्लास में आज हम ज्योग्राफी का चैप्टर शुरू करेंगे। ज्योग्राफी का फर्स्ट चैप्टर है आपका भारत की प्रमुख फसलें एवं जल संसाधन, जिसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे कृषि। भारत एक कृषि प्रधान देश है, आपको पता है, और इसकी जो सत्तर प्रतिशत जनसंख्या है वो हमारी गाँव में निवास करती है। और वर्तमान समय में जो हमारे देश में लगभग उनतीस प्रतिशत जो है आय हमें कृषि द्वारा ही प्राप्त होती है। पहले के समय में क्या होता था, हमारे पास कृषि के सीमित साधन होते थे, जिसके द्वारा हम अपनी जनसंख्या वृद्धि के जैसे जैसे जनसंख्या में वृद्धि हो रही थी उसके अनुसार हम कृषि की मतलब खाद्य सामग्री प्राप्त नहीं कर पाते थे। लेकिन आधुनिक यंत्रों का प्रयोग करके, ठीक है, आधुनिक तकनीक का प्रयोग करके हम लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया, अपनी उपज को बढ़ा लिया, उसकी गुणवत्ता को सुधार लिया। कृषि के लिए हमें प्राकृतिक और मानव दोनों प्रकार के संसाधनों की आवश्यकता होती है। किसी भी एक, किसी एक के अभाव में हम दूसरे का विस्तार नहीं कर पाते। मान लो कि हमारे पास प्राकृतिक संसाधन है, मानव नहीं है तब भी कुछ नहीं हो पाएगा। अगर हमारा मिट्टी है, अगर मानव नहीं है कृषि करने के लिए या उसमें बीज डालने के लिए, तो कैसे होगी वो? तो जल है लेकिन जब तक सिंचाई नहीं करेगा मानव, ट्यूबवेल नहीं लगाएगा, उससे पानी नहीं डालेगा, तो कैसे होगा? अगर मानव संसाधन नहीं है, प्राकृतिक है, और प्राकृतिक संसाधन नहीं है, मानव है, मानव के पास ट्यूबवेल है लेकिन ज़मीन नहीं है, भूमि नहीं है हमारे पास, जल नहीं है, तो कैसे करेंगे कृषि? तो एक दूसरे के बिना हम इसका क्या नहीं कर सकते, विस्तार नहीं कर सकते। और भारत में जो पैदा होने वाली हमारी प्रमुख फसलें हैं उसके अंदर हम ज्वार, चना, मटर, दालें, बाजरा वगैरह जो है हमारी खाद्यान्न खाने वाली फसलें हैं। और जबकि जो कपास है, जूट है, तंबाकू है, गन्ना है, तिलहन फसलें वो होती हैं बेटा जिससे तेल निकाला जाता है, इन सबको हम बेचते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका प्रयोग जो है कच्चे माल के रूप में किया जाता है। इस और इसके अतिरिक्त कहवा, चाय, कॉफ़ी, कोको वगैरह और गरम मसालों का भी उत्पादन होता है भारत में, और ये सब चीज़ें हमारी राष्ट्रीय आय में वृद्धि करती हैं। भारत की जो प्रमुख फसलें हैं वो मौसम और जलवायु के अनुसार पैदा होती हैं, और उन फसलों को हम तीन प्रकार की फसलें कहते हैं। पहली फसल होती है हमारी रबी की फसल, दूसरी होती है हमारी खरीफ की फसल, और तीसरी होती है हमारी जायद की फसल। रबी की फसल, रबी की फसल को हम शीतकाल में बोया जाता है, ठीक है, और ग्रीष्मकाल के आरंभ में, शीतकाल के आरंभ में इसको बोएंगे, यानी शीतकाल यानी सर्दी का शुरुआत जब होती है तब, और जब गर्मियों की शुरुआत होने वाली होती है उससे पहले उसको काट लिया जाता है।
ठीक है? आ, काट लिया जाता है और उसके इसमें हम नकदी फ़सलों को भी बोते हैं। नकदी फ़सलें कौन सी होती हैं? जिनका विक्रय किया जाता है। आपको पता है अगर गेहूँ बो रहे हैं सरसों बो रहे हैं अलसी बो रहे हैं तो इसको हम बेचते भी हैं तो इन्हें नकदी फ़सलें भी कहते हैं इसलिए। ये फ़सलें वही शीतकाल के आरंभ में बोई जाएँगी और मत, कब काट ली जाएँगी बेटा? कब काटी जाएँगी? ग्रीष्मकाल के आरंभ सेकंड आता है हमारा खरीफ की फ़सल। खरीफ की फ़सल को हम ग्रीष्मकाल के अंत में यानी वर्षा ऋतु जब शुरू होती है उसके साथ बो देते हैं। और खरीफ की फ़सल के अंदर आते हैं हमारा चावल, ज्वार, मक्का, गन्ना, मूंग, जूट एवं मूंगफली। ये फ़सलें शीत ऋतु के आरंभ में काट ली जाती हैं। इस प्रकार की फ़सलों में गन्ना, चावल, मूंगफली और जूट व्यावसायिक फ़सल है, जिसका व्यवसाय किया जाता है यानी। तीसरी फ़सल आती है हमारी जायद की फ़सल। यह फ़सल अल्पकाल में बोई जाती है मतलब कम समय में ही। इस फ़सल के अधिकांश पानी वाली तरकारियों का रोपण किया जाता है मतलब पानी वाली तरकारियाँ जिनमें पानी होता है, ऐसी तरह की सब चीज़ें इसमें बोई जाती हैं, जैसे ककड़ी हो गई, खरबूजा हो गया, तरबूज हो गया, लौकी हो गई, सीताफल तथा अन्य हरी सब्ज़ियाँ। जायद की फ़सलों की बुआई गेहूँ काटने के बाद मार्च अथवा अप्रैल में की जाती है। अब देखिए, अब जो समय है, कौन सी फ़सल का, देखिए अप्रैल चल रहा है, इस टाइम पे कौन सी फ़सल बोई जा रही है? जायद की फ़सल। यह फ़सल अल्पकाल में ही बढ़कर समाप्त बढ़कर समाप्त हो जाती है। इस फ़सल की प्रमुख उत्पादों में पानी की अधिकता पाई जाती है। मतलब इस ऐसी फ़सलों में क्या पाई जाती है? पानी की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है। और ये फ़सलें मतलब देखा आपने खीरा होगा, उसमें ही पानी होता है। आप क्या लौकी काटते हो, उसमें भी, तरबूज में भी, खरबूजे में भी, सब में पानी दे, पानी होता है ना, रस होता है। और ये फ़सल पता है कब बोई जाती है? जब हमने रबी की फ़सल को काट लिया और अभी हमने खरीफ की फ़सल कब बोनी है? वर्षा, बरसात के समय में। तो बरसात अभी बरसातें शुरू नहीं हुई, वर्षा का आरंभ नहीं हुआ तो उससे पहले जो टाइम बचा बीच का, उसमें हम जायद की फ़सलें बो देते हैं। ठीक है, ये समय जो अब चल रहा है हमारा, जायद की फ़सल बोने का चल रहा है। इसके बाद आता है भारत की प्रमुख उपजे, उपज, यानी सबसे पहले चावल आ गया यहाँ पे। खाद्यान्न फ़सलों में भारतवर्ष में पैदा हो जाने वाली प्रमुख फ़सल धान अथवा चावल है। चावल की फ़सल के लिए अधिक जल की आवश्यकता होती है। मतलब हम खाद्यान्न फ़सल, चावल को क्या करते हो? खाते हो ना, इसलिए इसे बोलते हैं हम खाद्यान्न फ़सल।
और इसके लिए सबसे ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है हमें। अतः इसकी रोपाई के लिए वर्षा ऋतु उपयुक्त है, क्योंकि पानी की आवश्यकता होती है तो जब वर्षा ऋतु चल रही होती है उस समय पे इसको बोना सही समझा जाता है। और इसको बोने के लिए कैसी चाहिए? चिकनी मिट्टी चाहिए वाला क्षेत्र चाहिए, जहाँ पर चिकनी मिट्टी मिलती हो। पूर्वी मध्य प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गई, आंध्र प्रदेश हो गई, तमिलनाडु, बिहार, पश्चिम बंगाल, कुछ तटीय मैदान, हिमालय तराई वाले क्षेत्रों में चावल की बहुत अधिक उपज होती है। और चावल कैसी है? खरीफ की फ़सल। चावल कैसे है? खरीफ की फ़सल। ठीक है? तो यहाँ आपको मैप में चावल उत्पादक राज्य भी दिखाए जा रहे हैं। किन किन राज्यों में चावल सबसे अधिक बोया जाता है। ठीक है, वो अभी मैंने आपको ऊपर बताया भी। तो आज के लिए बेटा इतना ही। आप इसे अच्छी तरह रीड कर लेंगे। ठीक है, रीड करेंगे और अच्छी तरह समझेंगे इसको। नेक्स्ट क्लास में हम इससे आगे पढ़ेंगे। Thanks.